Hello everyone, welcome back my YouTube channel Priti makeup. कैसे हो आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब बहुत ही अच्छे होंगे गाइस। तो यहाँ पर मैंने सावन पर कुछ इस तरीके का मेकअप लुक क्रिएट किया है और आई मेकअप मैंने थोड़ा सा डार्क रखा। रीज़न मैं आपको बता दूँ क्यों, क्योंकि मेरी साड़ी मेहंदी कलर की है, ग्रीन वाली साड़ी नहीं मिल रही थी। तो इस टाइम आपको पता ही है कि मेरा बिज़ी चल रहा है टाइम, तो प्लीज़ थोड़ा सा मैनेज कर लीजिएगा। लाइट के साथ डार्क अच्छा लगता है। तो इस तरह का कुछ मैंने मेकअप लुक क्रिएट किया काफ़ी इजी तरीके से, काफ़ी कम बजट में। अगर आप लोगों को अच्छा लगे तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए फटाफट से देख लेते हैं इस लुक को हमने कैसे क्रिएट किया है बिल्कुल ईजी तरीके से, ठीक है।
तो गाइस सबसे पहले मैं ले रही हूँ लैक्मे ले रही हूँ लैक्मे की 95 CCcream और इसी को मैं थोड़ा सा, ये देखिए इस तरीके से जस्ट हल्का सा अपने आई पर अप्लाई करूँगी। और ये मैं इसलिए कर रही हूँ क्योंकि ये आप हर किसी के पास मिल जाती है लैक्मे की 95 या फिर CCcream, बीबी क्रीम जो भी हो, आप आज कंसीलर इस तरीके से अप्लाई कर लीजिएगा। इसको पहले मोर्फी का जैकलिन हिल पैलेट, और मुझे पता है कि ये ओरिजिनल नहीं है गाइस, बट ये भी नहीं है कि आपकी स्किन के लिए हार्म करे, इसलिए मैं इसको यूज करती हूँ जस्ट। और सबसे पहले मैं इसमें से लूंगी ये ऑरेंज वाला शेड जस्ट लाइटली। और आज मैं आपको बिल्कुल सिंपल सा इजी मेकअप लुक बताऊंगी, बस जरा सा। और अब हम ले रहे हैं,
मेरा मेरा खाता लो नहीं।
अब हम ले रहे हैं लैक्मे का काजल, इसको जस्ट हल्का सा लाइटली।
मम्मा मेरा है।
हाँ बेटा रुक जा।
तुम्हारा नहीं है।
हम्म,
नहीं है।
हाँ,
तुम्हारा नहीं है।
हाँ।
मम्मा।
तरीके से लगाने के बाद इसको अच्छे से हम ब्लेंड कर लेंगे, क्योंकि आ, काजल से अप्लाई करने के बाद उतने अच्छे से नहीं लगता है ना, इस वजह से। हम ले रहे हैं ये वाला ग्रीन शेड, ये देखिए ये वाला हाफ में लगाएंगे, पूरे में नहीं। और अब हम ले रहे हैं थोड़ा सा है ना ये वाला लाइटली, और इस पे अप्लाई कर लेंगे। ये देखिए कितना अच्छा लुक आ गया।
भैया
बाद पूरा लुक ही चेंज हो जाता है। उसके बाद जस्ट लाइटली, जस्ट लाइटली हल्का सा मैं ये ब्लैक शेड पिक करूंगी, इस पर अप्लाई कर लेंगे। जस्ट लाइटली कर रही हूँ मैं, ज़्यादा नहीं। और अब मैं ले रही हूँ एन वाई बे का ग्रीन लाइनर।
इसको मैं लाइटली लगाऊंगी ऊपर की साइड में ताकि हमारा आई मेकअप का शेप काफ़ी अच्छा दिखे। जैसे आप लाइनर अप्लाई करते हो सेम इसी तरीके से आपको अप्लाई करना है। और इसके बाद हम ले रहे हैं एन वाई बी का ब्लैक लाइनर जो काफ़ी ज़्यादा अच्छा है, बजट में ही है। तो इस तरीके से इसको अच्छा विक लाइनर ड्रॉ कर लेंगे। ये देखिए कुछ इस तरीके से, है ना।
और अब हम ले रहे हैं एस क्यू का वाइट काजल।
और ये वाइट पेंसिल जो है काफ़ी अच्छी है, इससे आपकी आई का लुक ही चेंज हो जाता है, आप खुद ही देखो। और इसके बाद हम ले रहे हैं लैक्मे का काजल। लैक्मे का काजल मेरा ऑल टाइम फेवरेट है, इसको मैं नीचे लगाऊंगी, ऊपर की साइड में नहीं लगाऊंगी। और जस्ट मैं हल्का सा ग्रीन शेड लाइटली लूँगी और काजल के ऊपर हल्का सा ब्लेंड आउट कर लूँगी, इससे डार्क कलर आएगा। अगर आपको लाइट चाहिए होगा तो काजल मत अप्लाई कीजिएगा, ठीक है। और अब हम अपनी एब्रो को फिल करेंगे। मैंने एक एब्रो पेंसिल ली है जो मैंने अमेज़ोन से ली थी, काफ़ी बजट में है।
और अब हम ले रहे हैं दस रुपए की फ्रूट क्रीम मिलती है मार्केट में, तो वो आपको लेना है जस्ट लाइटली इस तरीके से, और पूरे फेस पर लगा लेना है। ये देखिए हल्के हल्के से। और अब हम ले रहे हैं एलोवेरा जेल, इतना सा लेके और हल्का सा अप्लाई करेंगे। हाँ, और इसको एक मिनट के लिए छोड़ देंगे। अब हम ले रहे हैं लैक्मे के 95 CCcream। इसको पहले मैं इस तरीके से लूंगी और अच्छे से ही मिक्स करूंगी पहले। इसको हम इसको डॉट डॉट करके अपने पूरे फेस पे अप्लाई कर लेंगे। थोड़ा थोड़ा सा बच्चा है, इसको नेक पे लगाएंगे और एक ब्यूटी ब्लेंडर से या फिंगर की हेल्प से भी ब्लेंड कर सकते हैं इस तरीके से। देखिए जस्ट लाइटली। कवरेज इसकी बहुत ही ज़्यादा अच्छी है, ये फुल कवरेज देता है। देख रहे हो आप? बस इस तरीके से अप्लाई कर लेना है आपको। अब हम ले रहे हैं पॉन्ड्स पाउडर, थोड़ा थोड़ा सा एक्स्ट्रा लगाएंगे, ये देखिए। तो बस थोड़ी देर के बाद इसको निकाल देना। ये वाली आई में कितना ज़्यादा लग गया था, छोटा ब्रश मैंने नहीं यूज़ किया था ना इसलिए। और बस इस तरीके से हल्के हल्के से आपको निकाल देना है। आते हैं ब्राउन्जर करना, पैलेट लीजिएगा और उसमें से ब्राउन्जर सेट पिक कीजिएगा इस तरीके से, इस तरीके से जस्ट हल्का हल्का सा कर लीजिएगा अगर चाहते हैं तो, वरना फिर आप ये स्किप कर सकते हैं। लाइटली नोज पे भी। और ब्लशर के लिए मैं ले रही ये वाला पैलेट, आप चाहें तो लिपस्टिक भी अप्लाई कर सकते हैं, वो भी बहुत ही अच्छा काम करती है ब्लशर की, अगर आपके पास नहीं है तो। और, और अब मैं ले रही हूँ सीएसवीटी का हाइलाइटर, आप जो घर में बनाते हो वो भी यूज कर सकते हो इस तरीके से।
और थोड़ा सा हम चिक पर अप्लाई करेंगे, थोड़ा सा माउथ के पास अप्लाई करेंगे और थोड़ा सा फोरहेड पे, थोड़ा सा अपनी एब्रो के नीचे अप्लाई करूँगी, थोड़ा सा इनर कॉर्नर को हाईलाइट करेंगे। और इसके बाद मैंने लिया आईडीएस का लिप लाइनर, इसको अच्छे से अप्लाई करेंगे। इसके बाद हुडा ब्यूटी की लिपस्टिक, शेड मुझे याद नहीं क्योंकि मैंने कॉम्बो में लिया तो इसलिए सॉरी, प्लीज़ आप लोग माइंड मत लीजिएगा। कॉम्बो की लिंक मैं दे दूँगी, आप देख लीजिएगा। तो ये रहा मेरा पूरा फाइनल लुक, कैसा लगा बताइएगा ज़रूर। कोई भी कमी लगी हो तो वो भी बताइएगा, और कुछ अलग लग रहा है आपको तो वो भी नोटिस कीजिएगा। चलिए मैं ही बता देती हूँ, मैंने ब्लू कलर के आई लेंस लगाए हुए हैं, यानी कि पुतली, तो कैसी लग रही वो भी बताइएगा। तो चलिए मिलती है अच्छे से वीडियो के साथ, बाय बाय।